कोई लक्ष्य इंसान के साहस से बड़ा नहीं और हारा वही इंसान जो लड़ा नहीं। जय हिंद छात्रों, मैं इशार अहमद कंपटीशन Community के इस Question Session Program में आप सभी का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी एक युद्ध स्तर पे और साथ इसी उमंग, इसी उत्साह और इसी जोश के साथ कर रहे होंगे। छात्रों, हमारा विषय चल रहा है भारतीय भूगोल। भारतीय भूगोल के नदी अपवाह तंत्र के प्रश्न पिछली कक्षाओं में हमने किए थे। अब जो है नदी घाटी परियोजनाओं एवं झील से जितने रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उन प्रश्नों को आज हम इस सत्र में करेंगे। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए पहले हम कुछ डिटेलिंग्स देखेंगे, उसके पश्चात हम प्रश्न करना प्रारंभ करेंगे। आइए छात्रों, हमारा विषय है भारतीय भूगोल, दिख रहा है स्क्रीन में आप लोग को, और नदी घाटी परियोजनाओं से जो प्रश्न पूछे जाते हैं वो दिखेंगे इसमें। साथ में झील से रिलेटेड जितने प्रश्न पूछे जाते हैं वो प्रश्न आपको इसमें देखने को मिलेंगे। ठीक ठीक, आइए आगे बढ़ते हैं, कुछ डिटेल्स देखते हैं कुछ इस प्रकार से। यहाँ दिखाई दे रहा है छात्रों जम्मू एंड कश्मीर, ठीक है, जो कि भारत के उत्तर में स्थित है। ठीक है, जम्मू एंड कश्मीर में चिनाब नदी पर स्थित है सलाल बगलिहार एवं दुलहस्ती परियोजना। याद रखिएगा चिनाब नदी, ये बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इससे भी रिलेटेड जितने भी प्रश्न हैं राज्यवत हम देखते जाएंगे कि कहाँ कहाँ कौन कौन सी परियोजनाएं हैं। ठीक है, फिर उसके बाद हम प्रश्न करना प्रारंभ करेंगे। आइए आगे बढ़ते हैं। ये रहा पंजाब, यहाँ स्थित है भारत में। ठीक है, आइए डार्क पेन से कर दें इसे। ठीक, ये रहा पंजाब, और पंजाब से याद रखना है थीन परियोजना। थीन परियोजना किस नदी पर है? तो यहाँ दिखाई दे रहा है आपका रावी नदी पर। ठीक है, और इसका और एक ना, और नाम है रंजीत सागर बांध। ठीक है, तो इस प्रकार से हम इसे याद रख सकते हैं। और याद रखिएगा पंजाब और जम्मू एंड कश्मीर के बॉर्डर पे स्थित है। ठीक है, कौन से नदी पर है? रावी नदी पर। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। इस प्रकार से यहाँ दिखाई दे रहा है हिमाचल प्रदेश। तो हिमाचल प्रदेश में याद रखिएगा पोंग परियोजना किसमें? व्यास नदी पर स्थित है। ठीक है, तो इस प्रकार से राज्यव्रत जितने भी नदी घाटी परियोजनाएं हैं उनको देखते हुए चलेंगे। पर, परीक्षा के दृष्टिकोण से ये बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य है। आइए आगे बढ़िए। उसके बाद देखिए नाथपा झाकरी बांध, ठीक है, और भाखड़ा नांगल बांध यहाँ दिखाई दे रहा है। ठीक, ये रहा आपका हिमाचल प्रदेश। ठीक है, क्षमा चाहूँगा, ये कैसे हिल गया भाई। ठीक है, यहाँ हिमाचल प्रदेश। ठीक, और ये किसमें है? सतलज नदी पर है। ठीक है, तो भाखड़ा नांगल का अगर विशेषता देखें तो भारत का आपका यहाँ दिखाई दे रहा है भारत की सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना। ठीक है, तो इस प्रकार के तथ्य हमें याद होना अनिवार्य है। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। ये रहा उत्तराखंड। उत्तराखंड में याद रखना है आपका टिहरी बांध। ठीक है, टिहरी बांध भारत का सबसे ऊंचा बांध, 260.5 मीटर का इसका हाइट है। ठीक है, तो इस प्रकार से याद रखना है। और कौन से नदी पे? तो याद रखिएगा भागीरथी और भीलगंगा नदी के संगम पर स्थित है। ठीक है, यहाँ तथ्य दिखाई दे रहा होगा। ठीक है, ये रहा आपका, ठीक, इस प्रकार से। उसके बाद किशाऊ बांध, ठीक है, कौन सी नदी पर है आपका? टोंस नदी पे, ये टोंस पर लिखा है, टोंस नदी पर, और ये किसकी सहायक नदी है? यमुना नदी की सहायक नदी है, ठीक है। तो इस प्रकार के तथ्य हमें याद रखते हुए चलना है। आप इसे स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और या रोक के इसका एक बार रीडिंग कर सकते हैं, ठीक है। आइए आगे बढ़े। उसके बाद है उत्तराखंड। उत्तराखंड से याद रखना है हमें लखवा, लखवार, लखवार परियोजना या लखवार परियोजना, ठीक है। कौन सी नदी पर है आपका? कहाँ दिख रहा है आपको? ये दिख रहा है, ठीक, यमुना नदी पर, यमुना नदी पर बनाया गया है ये। तो इस प्रकार के तथ्य हमें याद रखना अनिवार्य है। और राज्यव्रत अगर हम जितने भी बांध हैं उसे याद रखते हैं तो परीक्षा में हमें ट्रेस हो गई, ठीक है। और नक्शे, नक्शे से मैं बार बार बोलता हूँ कि कभी भी हम ज्योग्राफी पढ़ते हैं, indian geography पढ़ें या वर्ल्ड ज्योग्राफी पढ़ें, हमें नक्शा बना बना के पढ़ना चाहिए, जिससे कि हम डायरेक्ट क्वेश्चन जब पढ़ें तो उस राज्य पर पहुँच सकें, ठीक है। अब ऐसा मत बोल देना गायब होके पहुँच गए सर, ठीक है, तो पहुँच सके इन द सेंस कि हमारा सेंस पहुँच सके, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। 2019 में बना है और कौन कौन से राज्य को ये अपना बिजली देता है, देखो इसके आसपास के राज्य देखिए कौन कौन से दिख रहे हैं आपको। हरियाणा दिख रहा है, देखिए यहाँ हरियाणा है, राजस्थान है, दिल्ली है, हिमाचल प्रदेश है। उत्तराखंड वाले क्षेत्र में भी जो है आपका, इसमें उत्तराखंड में तो स्थित है आपका, हिमाचल प्रदेश में भी ये जल, जल आपूर्ति करता है, विद्युत आपूर्ति करता है। इस प्रकार से याद रखने हैं इन तथ्य को, ठीक है। ये रहा छात्रों अगला नक्शा हमारा, ये रहा राजस्थान, यहाँ दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो राजस्थान में याद रखना है आपका राणा सागर प्रपात और आपका जवाहर सागर प्रपात, जो कि चंबल नदी पर स्थित है। दिख रहा होगा यहाँ, नहीं दिख रहा है कोई बात नहीं, ठीक है। कौन सी नदी पर स्थित है ये? चंबल नदी पर, ठीक, चंबल नदी पर स्थित है, ठीक है। लूनी नदी की सहायक नदी जुआई नदी पर स्थित है, जुआई बांध, ठीक है। तो जितने भी हमें दिखाई देते हैं नक्शे के आधार पर आपका नदी घाटी परियोजना, तो उन परियोजनाओं को हमें याद रखना जरूरी है। राज्यवत इन्हें याद रखेंगे तो परीक्षा के उपयोगी बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य हैं ये सब, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला है हमारा मध्य प्रदेश, ठीक है। मध्य प्रदेश दिखाई दे रहा है। मध्य प्रदेश में याद रखना है इंदिरा सागर बांध और बारीक बांध, ये दोनों जो है नर्मदा नदी पर स्थित है, दिखाई दे रहा होगा यहाँ पर, ठीक है। नहीं दिखाई दे रहा है कोई बात नहीं, ठीक है। तो ये नर्मदा नदी पर है, ठीक, नर्मदा नदी पर स्थित है, ठीक है। गांधी सागर बांध कौन सी नदी पर है? चंबल नदी, इससे पहले पढ़े थे हम चंबल नदी के बारे में, उसी प्रकार ये रहा आपका चंबल नदी पर स्थित है, ठीक, यहाँ दिखाई दे रहा है, ठीक। आगे बढ़ते हैं। अगला है हमारा राज्य उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश में याद रखना है आपका माता टीला बांध बेतवा नदी पर स्थित है, रानी लक्ष्मीबाई बांध बेतवा नदी पर स्थित है, ठीक है। तो इस प्रकार के तथ्य हमें, और रिहंद बांध याद रखना है सबसे पहले हमें, रिहंद बांध जिनका नाम क्या है आपका गोविंद वल्लभ पंत सागर बांध। ये बांध जो है छत्तीसगढ़ से निकलती है और उत्तर प्रदेश के, छत्तीसगढ़ एवं उत्तर प्रदेश के एकदम बॉर्डर में जो है ये स्थित है, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रखना है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, आइए। ये रहा आपका झारखंड। झारखंड में क्या याद रखना है आपका दामोदर घाटी नदी, दामोदर नदी घाटी परियोजना, ठीक है, दिख रहा होगा यहाँ पर, ठीक है, ये बहती है, ठीक है, और तीन भाग में विभक्त है, ठीक है। तो इस प्रकार के तथ्य हमें याद रखना अनिवार्य है, जो कि परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो ये प्रश्न सत्र है, थोड़ा सा मैं जल्दी चलूँगा तो नाराज़ नहीं होइएगा, और हमें इसके बाद प्रश्न भी करने हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रखना है, ठीक है। कौन कौन से आपका तलैया बांध, पंचेत बांध और मैथन बांध, तो ये कौन कौन सी नदी पे है? देखिए तलैया बांध जो है कहाँ पर है? बराकर नदी पर, जो कि दामोदर नदी की सहायक नदी है, ठीक है। तो इस प्रकार के तथ्य हमें याद रखना अनिवार्य है, परीक्षा के दृष्टिकोण से ये बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य है, ठीक। आइए आगे बढ़े। ये रहा आपका पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल में गंगा नदी पर है आपका फरक्का बैराज, ठीक है, ये भी एक बांध का प्रकार है। तो इस प्रकार से याद रखना पश्चिम बंगाल में फरक्का बांध, ठीक है। अब इधर देखिए उड़ीसा, उड़ीसा में याद रखना है हीराकुंड बांध कौन सी नदी में है? महानदी पर स्थित है, ठीक है, भारत का सबसे बड़ा बांध, ठीक है, यहाँ दिखाई दे रहा है, ठीक है। इसी की वजह से, इसी की वजह से हीराकुंड बांध की वजह से ही आपका महानदी को उड़ीसा का शोक कहा जाता है, ठीक है। पानी ज़्यादा भरा जाता है जी, तो यहाँ बाढ़ आ, आ जाता है इसी से, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रखना है, ठीक है। यहाँ नर्मदा लिखाया हुआ है, क्षमा चाहूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर गलती से लिखा गया, कौन सी नदी है ये? महानदी, ठीक, जो कि बंगाल की खाड़ी में जाके आपका डेल्टा बनाते हुए विसर्जित हो जाती है, ठीक है, उड़ीसा कटक के पास, ठीक। तो इस प्रकार से याद रखना है। छत्तीसगढ़ से निकलती है सिहावा पर्वत से महानदी। उसके बाद क्या है? गुजरात। गुजरात में याद रखना है सरदार सरोवर बांध, ठीक है, नर्मदा नदी पर है, दिखाई दे रहा है आपको, ये देखो, ठीक है। फिर उकाई बांध ताप्ती नदी पे याद रखना है, ठीक, ताप्ती नदी में और है काकरापारा बांध, ठीक है। तो इस प्रकार से हमें याद रखना है, ठीक है। महाराष्ट्र में याद रखना है कोयना बांध, कोयना नदी में दिखेगा, और आपका जायकवाड़ी बांध जो कि गोदावरी नदी पर स्थित है, ठीक है। इस प्रकार के तथ्य हमें याद रखना बहुत अनिवार्य है। इससे बाहर से प्रश्न जो है बहुत ही रेयर कंडीशन में पूछे, तो इतने बांध अप्रॉक्स कम से कम इंडियन जीएस से हमें याद होना अनिवार्य है। तो बिल्कुल ही सोच समझ के सूझबूझ के साथ इसे मेमोराइज करते जाइए, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद कर्नाटक देखें, कर्नाटक में कौन सा नदी बहेगा जी? कृष्णा नदी, ठीक है। तो अलमाटी बांध यहाँ दिखा रहा है, नागार्जुन बांध, श्रीशैलम बांध, बायोस्फीयर रिजर्व भी है श्रीशैलम, ठीक है। तो इस प्रकार के तथ्य याद रख सकते हैं। कावेरी नदी दिखाई दे रहा है, शिव समुद्रम बांध दिखाई देगा कर्नाटक में, ठीक है। फिर कृष्णा बांध, उसके बाद मेट्टूर बांध, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रखना है हमको, ठीक। आगे बढ़ते हैं, आइए। ये रहा आपका तेलंगाना और आपका केरल, ठीक है। तो पोचमपाद बांध, ठीक है, कहाँ पर स्थित है आपका? गोदावरी नदी पर, ठीक है। इसे राम सागर डैम भी कहा जाता है, ये याद रखने वाले तथ्य हैं। तो इस प्रकार के तथ्य हमारे दिमाग में सेट होना चाहिए जब हम नदी घाटी परियोजना के प्रश्न कर रहे हैं तो, ठीक है। आइए देखिए केरल में याद रखना है इडुक्की बांध, ठीक, पेरियार नदी पर स्थित है। ये दुनिया की सबसे बड़ा आर्क बांध है। किस प्रकार आर्क बांध क्या होता है जी? ये जो होता है आपका ए, जो आपका एयर प्रेशर बोलता हूँ, वाटर प्रेशर, वाटर प्रेशर को क्या करता है, ये कम कर देता है। आर्क इस प्रकार से बनता है, आर्च बांध, ठीक है। तो वाटर प्रेशर क्या हो जाता है, इससे कम हो जाता है, ठीक है। तो विश्व का, दुनिया का सबसे बड़ा, ठीक है, इस प्रकार से याद रख सकते हैं। और याद रखिएगा अंडमान निकोबार में स्थित कल्पोंग नदी पे कल्पोंग बांध स्थित है, ठीक है, जो कि अंडमान निकोबार का सबसे बड़ा बांध है, ठीक है। तो इस प्रकार के तथ्य हमें याद रखना अनिवार्य है, ठीक। तो ये रहे हमारे तथ्य। अब कुछ इस प्रकार ये रहा <clears throat> प्रश्न हमारा। अब हम जो है इस सत्र में प्रश्न करना प्रारंभ करते हैं। आइए, पहला प्रश्न है छात्रों हमारा, दामोदर घाटी परियोजना कब बना? याद रखिएगा छात्रों कि सात जुलाई सात जुलाई 1948 में दामोदर घाटी परियोजना का शुभारंभ हुआ, ठीक है। यह स्वतंत्र भारत की सबसे पहली बहुउद्देशीय परियोजना है, ठीक है, इस प्रकार से याद रख सकते हैं। और किस नदी पर स्थित है? तो दामोदर नदी पर स्थित है, ठीक है। और दामोदर नदी किसकी सहायक नदी है? तो हुगली नदी की सहायक नदी है। और हुगली नदी से क्या याद रख सकते हैं? जो कलकत्ता है, पश्चिम बंगाल का शहर कलकत्ता, वो आपका हुगली नदी पर स्थित है, ठीक है। तो आइए आगे बढ़ते हैं। इस प्रकार के तथ्य हमें याद रखना अनिवार्य है, ठीक। आइए, ये रहा प्रश्न दूसरा हमारा, बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना का निर्माण क्यों किया जाता है? ठीक है, कुछ इस प्रकार से देखिए, आप देखते हैं आगे आपका ऑप्शन में क्या क्या है। विद्युत उत्पादन के लिए बिल्कुल सही है, ठीक। नहरों से सिंचाई को विकसित करने के लिए बिल्कुल सही है, ठीक है। पर्यटन का विकास करने के लिए बिल्कुल सही है, ठीक है। घूमने वूमने जाते हो ना जी, आपका डैम वगैरह, ठीक, पार्टी वार्टी करने के लिए, ठीक है। अब चले मत जाना, क्षमा चाहूँगा, पढ़ाई लिखाई करो, ठीक। उपयुक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार के तथ्य हमें याद रखने हैं, ठीक। ये रहा आपका प्रश्न क्रमांक तीन है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी मध्य प्रदेश में इंदिरा सागर उल नहीं होगा ये, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा? जल विद्युत परियोजना के साथ जुड़ी हुई है, ठीक है। तो याद रखिएगा नर्मदा नदी जो है वो आपका इंदिरा <clears throat> इंदिरा सागर जल विद्युत परियोजना के तहत जुड़ा हुआ है, ठीक है। <clears throat> आज थोड़ा सा गले में खराश है, ठीक है, तो इस प्रकार से थोड़ा सा साथ दीजिएगा। आइए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। प्रश्न क्रमांक चार है, गांधी सागर बांध किस नदी पर स्थित है? ठीक है, गांधी सागर बांध इससे पहले हमने पढ़ा है, तो याद रखिएगा गांधी सागर बांध जो है हमारा वो आपका चंबल नदी पर स्थित है, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा? चंबल नदी पर स्थित है, ठीक है। आइए अगला प्रश्न देखें हम, क्या है हमारा प्रश्न? प्रश्न क्रमांक पाँच है, पैठन जल विद्युत परियोजना भारत में कहाँ पर स्थित है? याद रखिएगा आपका पैठन जल विद्युत परियोजना जो है महाराष्ट्र में स्थित है, और कौन सी नदी पर स्थित है? तो गोदावरी नदी पर स्थित है, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रखना, लिखते जाओ, नोट करते जाओ, मेमोराइज करते जाओ, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। प्रश्न क्रमांक छः है, भारत पाक बगलिहार परियोजना निम्नलिखित में से किस नदी पर स्थित है? ठीक है, अभी बताया था आपका कौन से नदी पर स्थित है, चिनाब नदी पर स्थित है, ठीक है। और इससे क्या डिटेल समझ सकते हैं, ठीक, याद रखिएगा भारत पाक बगलिहार परियोजना जो है उसमें याद करने वाले तथ्य इस प्रकार है कि यह जम्मू कश्मीर में विद्युत के लिए आपका परियोजना बनाई गई है, ठीक। और इसमें याद करने वाले तथ्य कुछ इस प्रकार से याद किया जा सकता है, ठीक है, वो विवादित है, चलिए बता देता हूँ, आखिर विवादित है तो क्या हुआ, पाकिस्तान जो है वो आपका विश्व बैंक में जाके कंप्लेन कर दिया, ठीक है। तो विश्व बैंक में जब इसने कंप्लेन किया तो विश्व बैंक ने आपका कहा कि ये तो परियोजना बिल्कुल सही है, ठीक है। उसने ये आरोप लगाया था कि सिंधु जल समझौता के अंतर्गत आपका ये कि गैरकानूनी है एक प्रकार से, ठीक है। तो भारत को कोई खास नुकसान नहीं हुआ। दरअसल एक सौ चौवालीस दशमलव पाँच मीटर इसकी लंबाई, ऊंचाई है, सॉरी, है ना। तो इसको सजा के तौर पे विश्व बैंक ने एक मीटर कम कर देने को कहा, ठीक है। बुरा मान जाएगा ना, ठीक है। वैसे ये हमारा विषय नहीं है, आइए प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, ठीक। इस प्रकार से याद कर सकते हैं इन तथ्यों को, ठीक है। तो इसे अदरवाइज नहीं लीजिएगा, ठीक। आगे बढ़ते हैं, आइए। प्रश्न अगला है हमारा, प्रश्न क्रमांक सात है हमारा, इंदिरा गांधी नहर निम्नलिखित में से किस राज्य की जीवन रेखा मानी जाती है, ठीक है। तो इसे याद करने के लिए हम कुछ इस प्रकार कह सकते हैं कि राजस्थान, क्या होगा इसका आंसर, राजस्थान की। और इसके तथ्य किस प्रकार से याद रख सकते हैं और सुनते जाइएगा, ठीक है। देखिए इंदिरा सागर बांध जो है आपको यहाँ दिखाई दे रहा है, इंदिरा गांधी नहर परियोजना, सॉरी इंदिरा गांधी नहर परियोजना जो है वो राजस्थान के लिए एक हरित क्रांति के रूप में आया, ठीक है। उन्नीस सौ अंठावन में इसका लोकार्पण किया गया। और कौन लोकार्पण किया इसका, अभी इससे पहले रिहंद नदी में मैंने बताया था कि वो आपका वल्लभ पंत जो हैं, जो आपके गोविंद वल्लभ पंत जी, उन्होंने इसका शुभारंभ किया था, ठीक है। उसके साथ याद रख सकते हैं ये सिर्फ और सिर्फ भारत की नहीं, ये पूरे विश्व की सबसे बड़ी नहर सिंचाई परियोजना है, ठीक है। अब सोचिए ये आपका व्यास एवं आपका सतलज नदी, व्यास एवं सतलज नदी की जो है आपका इस एक साथ जहाँ बैराज बनाती है वहाँ से ये निकलती है, ठीक है। बिल्कुल मैप में देखिएगा इसे, ठीक। तो वहाँ से ये निकलती है। अब राजस्थान जो है एक मरुस्थली क्षेत्र, मरुस्थली क्षेत्र में वो हिमनद की जो नदियाँ हैं वो आपका हिमालय की नदियाँ हैं, हिमालय की नदियाँ जो है वो प्रवेश करती है। तो सोचिए आहा हा क्या बात है, वो पूरे राजस्थान को क्या कर देती है, पूरा ठंडक दे देती है, मतलब सिंचाई के लिए बहुत उपयुक्त मानी गई है, ठीक है। तो हरित क्रांति लाया इस किस नदी ने, किस आपका परियोजना ने, तो इंदिरा गांधी नहर परियोजना ने, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, आइए हमारा अगला प्रश्न है प्रश्न क्रमांक आठ, निम्नलिखित में से कौन सी भारत की सबसे बड़ी सिंचाई परियोजना है, ठीक है। मैं बताया कि भारत की नहीं पूरे विश्व की सबसे बड़ी सिंचाई परियोजना कौन सी है आपकी, इंदिरा गांधी नहर परियोजना, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, गोविंद वल्लभ सागर परियोजना स्थित है। तो इससे पहले बताया था ये आपका रिहंद नदी पर, ठीक है। और इसके बारे इनके बारे में तथ्य भी बताया था उन्नीस सौ अंठावन में, ठीक है। कौन सी नदी का आपका, सॉरी कौन सी मतलब परियोजना का इन्होंने उद्घाटन किया था। बिल्कुल रिवाइज करते हुए चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए प्रश्न इस प्रकार से है, सरदार सरोवर बांध के शिलान्यास का पत्थर किसने रखा? ठीक है, तो किसने रखा आपका? जवाहरलाल नेहरू जी ने। ठीक है, सितंबर 2017 में नरेंद्र मोदी जी ने इसका लोकार्पण किया था, हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने लोकार्पण किया था सितंबर आपका 2017 में। लेकिन याद रखिएगा ये 1961 में, कब? 1961 में। एक्चुअली इसमें बहुत सरदार सरोवर बांध में बहुत सारे अपवाद हैं जिसका डेट याद रखना उचित नहीं है परीक्षा के दृष्टिकोण से। ठीक है, मेंस की क्लास में उसका डिटेलिंग कर सकते हैं, लेकिन आपका 1961 में किसने? जवाहरलाल नेहरू ने, और इसका लोकार्पण किया कह सकते हैं आपका माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। <clears throat> ठीक है, 2017 में, सितंबर 2017 में। आइए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक 11 है, लखवार बांध का निर्माण किस नदी पर प्रस्तावित है? याद रखिएगा यमुना नदी पर है। ठीक है, लखवार बांध किसमें है आपका? यमुना नदी पे। आइए आगे बढ़ते हैं। आपका प्रश्न क्रमांक 12 है, जायकवाड़ी बांध खालिस्तान नदी पर बना है। याद रखिएगा जायकवाड़ी बांध जो है महाराष्ट्र में और किसमें है? गोदावरी नदी पर स्थित है। ठीक है, तो इस प्रकार के तथ्य हमें याद करते हुए चलते रहना है। ठीक है, आशा करता हूँ आप लोग को ये सारी चीज़ें समझ में आ रही होंगी। आइए आगे बढ़ते हैं, और ये परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न जो है ऐसे यहाँ पर बनाए गए हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आइए, ये रहा आपका प्रश्न क्रमांक तेरह, भाखड़ा नांगल बहुउद्देशीय नदी परियोजना किस नदी पर बनी है? ठीक है, इससे पहले मैंने आपको बताया है, बिल्कुल आप इस वीडियो को रोक रोक के आपका आ, मतलब आंसर दे सकते हैं। ठीक है, तो सतलुज नदी पर बनाया गया भाखड़ा नांगल बहुउद्देशीय परियोजना। ठीक है, इसका डिटेल भी बताया था मैंने। आगे बढ़ते हैं, आइए आगे इस प्रकार देखते हैं। प्रश्न क्रमांक चौदह है, मंगलम सिंचाई परियोजना दक्षिण भारत के किस राज्य में स्थित है? याद रखिएगा केरल पे स्थित है। ठीक है, इसका आंसर इस प्रकार होगा, केरल में। बिल्कुल याद, सारे तथ्य हमें याद होने चाहिए। ठीक है, तो आइए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक पंद्रह है, चित्रकूट जलप्रपात निम्नलिखित में से किस नदी पर है? ठीक है, छत्तीसगढ़ वाले तुरंत आंसर लगाओ। ठीक है, दिख रहा होगा यहाँ इंद्रावती नदी, यमुना नदी में नहीं है, मंदाकिनी नदी में नहीं है, नर्मदा नदी में नहीं है, इंद्रावती नदी पर स्थित है। ठीक है, तो इस प्रकार से लगाना, देखो कितनी सारी परीक्षाओं में पूछा गया प्रश्न है। ठीक, आइए आगे बढ़ते हैं। ये रहा आपका जितने भी झीलें हैं, अब झीलों से रिलेटेड प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे इसमें। ठीक है, तो आइए आगे बढ़ते हैं। ये रहा आपका भारत में निम्न जलप्रपातों में से कौन सा गोवा में स्थित है? ठीक है, तो क्या है? धुआं धुआंधार प्रपात, दूध सागर प्रपात, नोखाली कई प्रपात और लैंडस्लाइड। तो याद रखिएगा आपका दूध सागर प्रपात जो है कहाँ है आपका? गोवा में है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
ये रहा हमारा अगला प्रश्न, प्रश्न क्रमांक सत्रह, वेम्बनाड झील है। वेम्बनाड झील कहाँ है आपका? आंध्र प्रदेश में नहीं है, कोलेरू है वहाँ, उड़ीसा में आपका वुलर झील है, ठीक है। तमिलनाडु में आपका कोलेरू, नहीं नहीं, आंध्र प्रदेश में कोलेरू है, केरल में है आपका, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा? केरल, बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। केरल की सबसे बड़ी झील कहलाती है आपका वेम्बनाड झील, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। चिल्का झील जहाँ स्थित है वह है आपका कौन, क्या होगा इसका आंसर? चिल्का झील के बारे में तो सब जानते होंगे, खारे पानी का सबसे बड़ा लैगून झील, ठीक है। उत्तरी सरकार तट पे उड़ीसा वाला क्षेत्र को क्या कहा जाता है आपका? उत्तरी सरकार का तट, ठीक है। मालाबार, मालाबार तट कौन सा है आपका? केरल वाला, ठीक है। कर्नाटक तट, कर्नाटक में कोंकण तट कहाँ है? गोवा और आपका महाराष्ट्र के क्षेत्र का। तो इस प्रकार से याद रखना है, प्रश्न कुछ इस प्रकार से पूछे जा सकते हैं। देखिए कितने बार ये प्रश्न पूछा गया है, ठीक है, परंपरागत रूप से पूछते ही है ये प्रश्न, ठीक। ये रहा, ये रहा आपका झील के जितने, झील से रिलेटेड जितने भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं सारे झील इसमें मेंशन है आपका। जैसे राजसमंद, जयसमंद, डिडवाना राजस्थान वाले क्षेत्र में आपको दिखाई देगा, तो इसे याद रखना अनिवार्य है, ठीक है। तो इससे प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक। आगे बढ़ते हैं, आइए इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं, ठीक। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी झील और राज्य सुमेलित नहीं है? ठीक है, सुमेलित है, ओके, सुमेलित है, छत्तीसगढ़ PSC में पूछा है, ओके। उदय सागर बांध आंध्र प्रदेश बिल्कुल नहीं है ये, ठीक है। कहाँ है ये आपका? तेलंगाना में है, ठीक। डिडवाना ये राजस्थान में, नहीं सॉरी ये भी राजस्थान में है जी, ठीक है, क्षमा चाहूँगा, ठीक है, ये भी राजस्थान में, डिडवाना भी राजस्थान है। कोलेरू ये आंध्र प्रदेश में है, ठीक है। उड़ीसा में बताया आपको लैगून झील, चिल्का झील है। लोकटक झील मणिपुर है, ठीक है। तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान बिल्कुल कमेंट बॉक्स पे बताइए, ठीक है, ये आपका मणिपुर बिल्कुल सही है, ठीक। तो इस प्रकार से ये रहा। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, प्रश्न के साथ आप मैं बार बार बोल रहा हूँ, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए और ये सारे जितने हैं सारे आपका झील है उसे रटते जाइए, ठीक है। परीक्षा के उपयोगी बहुत ही महत्वपूर्ण क्या बोलते हैं ये क्वेश्चन हमेशा एक ठो आपको दिखाई दिए देगा ही देगा, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, निम्नलिखित में से कौन दो भारतीय राज्यों की साझेदारी वाली झील है? ठीक है, तो कुछ इस प्रकार याद रख सकते हैं इसे कि आपका पुलिकट झील, ठीक है, जो कि आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के बॉर्डर में है, ठीक है, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के बॉर्डर पे है, ठीक है। इसमें कुछ कुछ विवाद चलते रहता है, लेकिन हमें उससे नहीं याद रखना है, हमें परीक्षा उपयोगी तथ्य, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। ये रहा आपका झीलों का, ये दिख रहा है कोलेरू, ठीक है, ये सॉरी पुलिकट, आंध्र प्रदेश में है कोलेरू, पुलिकट किसमें किसमें है आपका? आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के बॉर्डर पे स्थित है, ठीक है। तो इस प्रकार के तथ्य याद रखने। ये रहा हमारा अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सही सुमेलित है? ओके ठीक है, लोनार मध्य प्रदेश बिल्कुल गलत है, लोनार जो है वो आपका महाराष्ट्र में है। नक्की गुजरात, गुजरात में नहीं है। कोलेरू आंध्र प्रदेश बिल्कुल सही है, ये आंसर होगा, मिला सकते हैं आप नक्शे में जाके, ठीक है।
अगला प्रश्न है हमारा क्वेश्चन नंबर 22, भारत की निम्न झीलों में से कौन असम में अवस्थित है? याद रखिएगा चापनाल झील जो है वो कहाँ स्थित है आपका? असम में स्थित है। बिल्कुल बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग्स है ये। चापनाल आपका जो मतलब जलप्रपात है, सॉरी झील जो है वो आपका कहाँ है? आपका असम में स्थित है, ठीक है। इस प्रकार से याद रख सकते हैं। ओहो हो, ये क्या हो गया, ठीक। ये रहा हमारा अगला प्रश्न, ठीक है। क्या है हमारा प्रश्न 23, क्वेश्चन नंबर 23, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में किसको रहस्यमय झील कहा जाता है? ठीक है, तो याद रखिएगा आपका त्रिशूल पर्वत श्रृंखला उत्तराखंड में आपका रूपकुंड झील, क्या याद रखना है? रूपकुंड झील को आपका रहस्यमयी झील के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो आइए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। प्रश्न क्या है हमारा अगला क्वेश्चन नंबर 24, कयाल क्या है? कयाल जो है आपका केरल वाला क्षेत्र, ठीक है, पश्चिमी तट में केरल वाले क्षेत्र में लैगून झील को क्या कहा जाता है आपका? कयाल कहा जाता है, ठीक है। इस प्रकार के तथ्य, ठीक है। अष्टमुडी कयाल, ठीक, इससे भी प्रश्न पूछा गया है, ठीक। तो क्या हो जाएगा आपका इसका आंसर? गंगा डेल्टा, तराई मैदान, दक्कन पठार, केरल का लैगून को क्या कहा जाता है? कयाल कहा जाता है, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है हमारा क्वेश्चन नंबर 25, बर्फ से ढकी झील घेपन स्थित है, ठीक है। तो याद रखिएगा हिमाचल प्रदेश पे स्थित है घेपन। कहाँ स्थित है? हिमाचल प्रदेश में, बिल्कुल याद रखिएगा। अगर नक्शे में नहीं दिया है तो उसको ऐड कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये हमारे 25 प्रश्न यहाँ पास पूर्ण होते हैं। लास्ट कक्षा में जो मैंने प्रश्न पूछा था उसका उत्तर कुछ इस प्रकार से, आइए देखें, ठीक है। ये कहाँ से नक्शा आ गया, ठीक। ये रहा आपका प्रायद्वीपीय भारत में पूर्व दिशा में बहने वाली नदियों का उत्तर से दक्षिण का सही क्रम बताइए। कहाँ से? आपका उत्तर से दक्षिण, ठीक है। तो देखो सबसे पहले स्वर्ण रेखा, अब आंसर दिया हुआ है स्वर्ण रेखा, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, पेन्नार, कावेरी और बगई। जो जो बच्चे ने आंसर दिया है बिल्कुल सही आंसर दिया है, ठीक है। उसके बाद आज का जो प्रश्न है कुछ इस प्रकार होगा, आइए। ये आपके स्क्रीन के ऊपर रहा आज का प्रश्न, ठीक है। ये इंग्लिश मीडियम इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे देख सकते हैं, ठीक है। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा साथियों, जय हिंद, जय भारत।